आज का पहला प्रश्न होगा, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ ऊष्मा का सुचालक है परंतु विद्युत का कुचालक है? आपके पास चार विकल्प मिल जाते हैं, आपको जो भी आंसर सही लगे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, रबड़। प्रश्न नंबर दो देखेंगे, निम्नोक्त में से ध्वनि को वेग सर्वाधिक किसमें होता है? सर्वाधिक जो है कि पूछ रहा है ध्वनि की वेग किसमें होता है, तो यहाँ पे चार विकल्प दिए हुए हैं, बताइए आंसर। सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, इस्पात। दोस्तों आपको जो भी आंसर आए कमेंट कर सकते हैं। प्रश्न नंबर तीन, प्रिज्म से गुजारने पर प्रकाश का कौन सा रंग सबसे अधिक विचलन दर्शाता है? प्रश्न नंबर तीन, सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, बैगनी। प्रश्न नंबर चौथा देखेंगे, आवर्धक लेंस वास्तव में क्या होता है? जैसे कि आपको चित्र में देखने को मिल रहा होगा। चौथे का बताइए, सही आंसर होगा आपका उत्तल लेंस, ऑप्शन नंबर सी इसमें करेक्ट होगा। प्रश्न नंबर पाँच, किसी कमरे किसी कमरे के एक कोने में सेंट की सेंट की खुली शीशी रख देने से उसकी खुशबू कमरे में सभी भागों में फैल जाती है, ऐसे किस कारण होता है? पांचवें का बताना है आपको। सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, विसरण। प्रश्न नंबर छवां देखेंगे, सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी पर कैसे पहुंचती है? छठे का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, विकिरण द्वारा। नंबर सात, दूरदर्शन टीवी के ध्वनि संकेत होते हैं। सातवें का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, आवृत्ति मॉडुलित मॉडुलित। दोस्तों अगर आपको हमारे पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है और आप रोजाना जीके वीडियो देखना पसंद करते हैं तो Student Group चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए। नंबर आठवां देखेंगे, ध्वनि ऊर्जा का वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है, तो किसके द्वारा किया जाता है आपको बताना है। जैसे कि आपको चित्र के माध्यम से भी दिखाया जा रहा है यहाँ पे।
आठवें का माइक्रोफोन द्वारा। ऑप्शन नंबर आपका ये करेक्ट होगा। नंबर नौवां देखेंगे, बोलोमीटर का प्रयोग किसे मापने के लिए किया जाता है? वोल्टमीटर का प्रयोग किसे मापने के लिए किया जाता है बताइए आप लोग। नौवें का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी तापमान। नंबर दसवां देखेंगे, ध्वनि तरंगों में निम्न में से कौन सी घटना घटित नहीं हो सकती है? नंबर दस सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी ध्रुवण। नंबर ग्यारह देखेंगे, लड़की के यानी कि लकड़ी रहेगा यहाँ पे, लकड़ी, ठीक है, लकड़ी के एक टुकड़े को पानी के नीचे पकड़कर रखने पर उस पर कितना उत्प्लावन बल होगा? बताइए। लकड़ी के एक टुकड़े को। ग्यारहवें का सही आंसर होगा आपका लकड़ी के भार के बराबर। तो आपका यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक करेक्ट होगा। नंबर बारह देखेंगे, एक मकान की छत से भूमि की ओर एक पत्थर गिराया जाता है, उस उस पत्थर की गतिज ऊर्जा अधिकतम कब होगी? प्रश्न ध्यान से देखिए, उसके बाद आप आंसर कमेंट कीजिए। बहुत आसान सवाल है। नंबर बारह में का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी भूमि पर पहुंचने के ठीक पहले। नंबर तेरह, प्रकाश वर्ष किस एक का प्रकाश वर्ष किसका एकक है? नंबर तेरह सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी दूरी का। नंबर चौदह, 2003 में छोड़े गए भारत के मौसम अनुसंधान उपग्रह को क्या नाम दिया गया? नंबर चौदह सही आंसर होगा आपका option number B Kalpana one. Number पंद्रह, जेट इंजन का आविष्कार किसने किया था? नंबर पंद्रह में का बताइए।
सही आंसर होगा आपका option number B sir Frank Whale. तो दोस्तों पंद्रह इंपॉर्टेंट सवाल में से आपने कितने का आंसर सही किया नीचे कमेंट करके जरूर बताइए।